Hello guys, this is Azad. आप लोगों को पता होगा इस समय पर kakhovka dam जो है न्यूज में है। वास्तव में kakhovka dam कहां पर है और ये क्यों न्यूज में है, इस बात पर हम चर्चा करेंगे अगले चार पांच मिनट में। वास्तविकता यह है कि रूस और यूक्रेन का युद्ध एक लंबे समय से चला आ रहा है। आप लोग इस बात से अवगत होंगे, आप लोगों को पता भी होगा रूस और यूक्रेन का युद्ध चला आ रहा है। वहीं इस बीच ये जो dam है चर्चा में इसलिए आया है क्योंकि अभी अभी हाल ही में ये जो dam है वो टूट गया है। ये डैम dam जो है वो दक्षिणी यूक्रेन में या साउथ यूक्रेन में रूस के कब्जे वाले खेरसान प्रोविंस में स्थित था। खेरसान एक प्रांत है वहां पर, जहां पर ये जो dam है वो स्थित था। अब इसके टूटने की वजह से इस जगह पर बड़ी भारी तबाही हो गई है। बड़ी भारी तबाही का मतलब यहां पर जितनी भी कृषि थी, जितनी वनस्पतियां थी, सारी नष्ट हो गई हैं। यहां पर जो लोग तटीय क्षेत्रों में रहते थे सब के सब लोग बेघर हो गए हैं। अब इस वजह से यहां पर बड़ा संकट देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से हम इसे देख रहे हैं। मैं आपको एक चित्र के माध्यम से और दिखा सकता हूं कि आखिर ये कहां पर है रीजन, कैसे प्रभावित हुआ है। तो देखिए मैं मैप पर आपको दिखाता हूं। मैप देख रहे होंगे आप मेरे ख्याल से, मैप देख रहे हैं तो ये जो आप देख रहे हैं काखोवा रिजर्वायर है, अर्थात आप जानते हैं dam के पीछे जो वाटर एकत्रित होता है, इकट्ठा होता है, स्टोर होता है, उसकी वजह से एक रिजर्वायर बनता है। तो इसी नाम से एक रिजर्वायर भी बना हुआ है इस क्षेत्र में। तो आप रिजर्वायर को भी देख पा रहे होंगे मेरे ख्याल से। तो ये वाला जो क्षेत्र है ये रिजर्वायर वाला है और ये पूरा क्षेत्र इसके टूटने की वजह से प्रभावित हो गया है। अब यहां पर जितनी भी खेतीबाड़ी का काम था सब प्रभावित हो गया है। यहां पर सामान्य जन की जिंदगी पर इसका बहुत दुष्प्रभाव पड़ा है। बहुत बड़ी हमें आर्थिक और जन की हानि देखने को मिली है, जिसे हम जन धन की हानि कह सकते हैं। अब इसी कड़ी में अगर आपको देखना है तो बहुत सारे न्यूज़पेपर ऐसे हैं जिन्होंने इसे हेडलाइन के रूप में दर्शाया है। कैसे दर्शाया? हेडलाइन। ये the Indian express आप न्यूज़पेपर देख रहे हैं, उसमें इसे दिखाया गया है। वास्तविकता यह है कि 6 जून 2023 को ये एक विस्फोट के कारण नष्ट हुआ है, ऐसा बताया जा रहा है। अब विस्फोट रूस ने किया है या यूक्रेन ने किया है, ये कुछ पता नहीं, स्पष्ट नहीं है। यूक्रेन रूस की कहता है, रूस इस बात से नकार रहा है कि हमने नहीं किया है। और यूक्रेन ही क्यों, इस बात के लिए तो हम कह सकते हैं कि पूरा का पूरा यूरोप या पूरा का पूरा पश्चिमी जगत आरोप लगा रहा है रसिया के ऊपर कि रसिया ने ही ये विस्फोट किया है, जिसकी वजह से इतनी बड़ी तबाही हमें देखने को मिली है। खैर, यहां के बारे में अगर हम चर्चा कर ही, कर ही रहे हैं तो एक और आपको ध्यान रखना है, जपोरजिया यहां पर एक परमाणु ऊर्जा संयंत्र है। जपोरजिया परमाणु संयंत्र, नाम आपको सुना सुना सा लग रहा होगा। जपोरजिया, जपोरजिया परमाणु संयंत्र, परमाणु संयंत्र। ये जपोरिजिया परमाणु संयंत्र जो है ये भी वास्तव में उसी नदी के किनारे अवस्थित है जिस नदी पर ये dam बना था। ये जो dam बना हुआ है इसके लिए आपको ध्यान रखना है इस नदी का, नदी का नाम है नीपर नदी। नदी का नाम क्या है? नीपर नदी, नीपर नदी। और नीपर नदी पर ही ये बांध बना हुआ था। नीपर नदी के किनारे ही ये जपोरिजिया परमाणु संयंत्र बना हुआ है। नीपर नदी वास्तव में रूस से निकलती है। कहां से निकलती है? रूस से। रूस में आप लोगों को पता होगा बलदाई पहाड़ी है, तो बलदाई पहाड़ी से ये निकलती है और नीपर नदी जाकर के अपना मुहाना बनाती है या गिरती है काला सागर में। काला सागर में जाकर के ये नदी गिरती है, निकलती है बलदाई पहाड़ी से। अब आपको एक और बात ध्यान रखनी है, इसका प्रत्यक्ष रूप से संबंध, डायरेक्ट रिलेशन दो देशों से है, रसिया एंड यूक्रेन। लेकिन इसके जल ग्रहण क्षेत्र में आपको पता होना चाहिए कि यूक्रेन और रूस के साथ बेलारूस भी आता है, ठीक है। तो आपको एक बात जो याद रखनी है कि ये नीपर नदी है, नीपर नदी पर ये बांध बना हुआ था। नीपर नदी के किनारे जपोरिजिया परमाणु ऊर्जा संयंत्र अवस्थित है और ये पहले ही, अभी थोड़े दिन पहले ही ये जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है इसको रूसी सेना ने कब्जा लिया है। ये यूरोप का सबसे बड़ा, यूरोप का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, सबसे बड़ा है, ये बात ध्यान रखिएगा। और इसे अभी हाल ही में किसने कब्जा लिया है? रूसी सेना, रूसी सेना ने इस पर कब्जा कर लिया है। एक और बात जो आपको इसके बारे में ध्यान रखनी चाहिए कि एक डोनबास क्षेत्र है, वो भी इस समय पर चर्चा का विषय था, डोनबास। तो डोनबास से करीब ये 200 किलोमीटर की डिस्टेंस पर ये परमाणु ऊर्जा संयंत्र बना हुआ है, परमाणु संयंत्र बना हुआ है 200 किलोमीटर दूरी पर, ठीक है। तो आपको ये भी बात याद रखनी है कि 200 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है ये। तो यही सारी बातें थी जिनको आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों ये तो बात स्पष्ट हो नहीं पाई है कि आखिर इस dam को किसने विध्वंस किया है, लेकिन बड़े पैमाने पर हानि हुई है जिसने भी किया है। अगर हम इसके लॉस को देखें, परिणाम को देखें, रिजल्ट को देखें, तो हमें लगता है कि ये बहुत गलत किया है, है ना। अपनी राय व्यक्त कीजिएगा, कौन ऐसा कर सकता है, है ना। क्योंकि ये जो आ, आ, प्रांत है, खैरसान प्रांत है, और खैरसान प्रांत में ये बांध अवस्थित था, वो रूसी कब्जे वाला क्षेत्र था, ठीक है। Thank you so much. अपना सुझाव जरूर दीजिएगा, अपनी राय जरूर व्यक्त कीजिएगा, आखिर इसको कौन कर सकता है और क्यों किया होगा, किसी ने किया है तो, ठीक है। Thank you so much.